से आया हूं और दो अप्रैल को भारत बंद एस सी एस ने किया था, जिसमें शांतिपूर्ण चल आंदोलन चल रहा था। उसमें करीब साढ़े बारह बजे असामाजिक तत्व जो आर एस एस के, विश्व हिंदू परिषद के, वो घुस गए और मेरा बेटा अपने साडू के यहाँ खैरतल में जा रहा था। इन लोगों ने, असामाजिक तत्वों ने कुछ बणियों की कपास में बणियों ने आग लगा दी और उधर से थाने के सामने से हंगामा हो गया कि कपास में आग लग गई। वहाँ ना पहले कोई आंदोलनकारियों पे दमनकारी नीति से कोई सीधी गोली चलाई गई, नहीं। सरकार का नियम है कि पहले बौछारें छोड़ो पानी की, प्लास्टिक की गोली छोड़ो और कोई उपाय अपनाओ। उधर से थाने के सामने से मेरा बेटा अम्बेडकर सर की ओर जा रहा था, थानेदार ने वहाँ के एस एच ओ ने खैरतल ने सीधी सिर में दो गोली ठेक दी दे ली और वो ऑन the spot गुजर गए। और बाद में हम उसको हॉस्पिटल ले गए तो हम मृत घोषित कर दिया। फिर शाम को हमारे दलित वर्ग के लोगों पे Police ने घर में जा जा के उन लोगों को कूटा। हम मैं वीडियो लेकर नहीं आया, मेरे को ऐसा पता था कि मीडिया मेरे से बात करेगा तो मैं वीडियो लेकर आता। बहन बेटियों को बाथरूमों में मारा गया और उनको बंद कर दिया गया। बहुत अन्याय किया इस सरकार ने और बीजेपी की दमनकारी नीतियों को, इनके खिलाफ हम अलवर ज़िले में क्या, मैं पूरे राजस्थान में जाऊंगा, घर घर जाऊंगा, दलित समाज में जाऊंगा, मुस्लिम भाइयों में जाऊंगा और कास्ट में भी जाऊंगा और इनकी करतूतें खोलूंगा। और वहाँ के एम पी एम एल ए जो हैं बीजेपी के एम पी हैं, वो मेरे ऊपर दबाव बना रहे हैं कि हमारे घर आएगा तो तुमको आर्थिक सहायता और सरकारी नौकरी मिलेगी। बाकी आज तक मैं उनके घर नहीं गया, नहीं जाऊंगा, चाहे मेरे को कुछ मिले या नहीं मिले। इन लोगों ने ऐसा शिकंजा कस रखा है, जहाँ भी हम जाते हैं। अभी वो एक एम एल ए महाराष्ट्र के आए थे, क्या नाम उनका, जगनेश जी, गुजरात, हाँ जिग्नेश मेवानी मेरे से मिलने आए थे।
जिग्नेश जी, जिग्नेश मेवाणी।
मेरे को बताया नहीं गया और नहीं इनको धारा एक रात को पता लगा लोग बागों को कि ये आ रहे हैं, तो रात को बारह बजे धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई। वो छुप छुपा के खैरतल गांव में आ गए, जहां हमारे बच्चे के गोली लगी। वहां कुछ लोगों को वहां एक सौ धारा चौवालीस लगने के बाद उनको कहीं मिलने नहीं दिया गया। दो चार वो घरों में गए। फिर मेरे को एक डेढ़ बजे सूचना दी गई कि आपसे एम एल ए साहब मिलने आ रहे हैं। मेरे घर के नज़दीक आ गए जब उनको आने दिया गया और Police प्रशासन वहाँ पड़ा रहा। हमसे कम बातें करनी थी दी, दी उन लोगों ने, बहुत ही कम। और वो एक घंटे मेरे पास बैठ के अलवर दौरे पे गए। वहाँ हमने पत्रकार सम्मेलन किया, बीजेपी के खिलाफ बोले। हमारी यही रणनीति है कि राजस्थान में अभी चुनाव है, हम बीजेपी को, मैं कोई राजनीति पार्टी से संबंध नहीं रखता, मैं पिछले पीरियड में एस सी का होते हुए भी जनरल सीट से सरपंच जीता बारह सौ चौवालीस वोट से, और इस बार जनरल सीट पर मैंने पंचायत समिति सदस्य का चुनाव लड़ा, मैं उस पर भी निर्दलीय बेहतर वोटों से विजयी हुआ। मैं किसी पार्टी से नहीं आगे मैं चुनाव लड़ना चाहता, न कोई संबंध है, पर मैं बीजेपी सरकार के खिलाफ, इन दमनकारी नीतियों के खिलाफ जो अत्याचार हो रहे हैं एस सी एस टी पे, कभी अब एस सी एस टी के इन लोगों को पता ही नहीं था कि इस हिंदुस्तान में एस सी एस टी भी रहती है। इन लोगों की दमनकारी नीतियों से इन्होंने बहुत बुरा किया है हमारे साथ। हम इनको वोट नहीं देंगे, बीजेपी को कोई गिने गिने चुने वोट एक देने नहीं देंगे। मैं गांव गांव डांड डांड जाऊँ। एम कॉम बी एड थे, हाँ जी, और आई ए एस की तैयारी, आर एस की तैयारी में जुटे हुए थे।
एम कॉम बी एड जी।
पिछली बार भी कुछ अंकों से रह, रह गए थे और अब की बार उनकी जोर शोर से तैयारी थी, सौ परसेंट निकलते। और उनकी मिसेज है जो एम ए बी एड है और अब भीम के अंबेडकर के अनुयायी थे। मेरा पूरा परिवार ही अंबेडकर अनुयायी है और हम अंबेडकर की पूजा करते हैं और कहीं किसी की पूजा नहीं करते।
सर ये पवन पे क्या कोई बच्चे वगैरह हैं?
नहीं, उनकी मिसेज के अभी तक कोई बच्चा नहीं है। जन्म दो हज़ार सत्रह में उनकी सोलह जनवरी को शादी हुई थी।
एक साल पहले।
हाँ, एक साल पहले।
अच्छा अच्छा, एक बार आप ये बता सकते हैं उस दिन में वो सुबह किस टाइम घर से निकले थे? एक बार आप बता दीजिए सुबह किस टाइम निकले और आपको कैसे और कब पता लगा, किसने बताया कि आपके बेटे के साथ ये घटना घट गई?
कब पता लगा कि मतलब पवन के साथ ऐसा?
मेरा बेटा घर से सुबह निकला था करीब साढ़े ग्यारह बजे, जबकि आंदोलन बारह बजे का सुबह से चल रहा था। उसको इतना पता भी नहीं था कि इतनी होंगी कि भाई बाज़ार में निकल जाएंगे और शांतिपूर्ण साधु से मिल आएंगे। उनकी मिसेज भी, उनकी मम्मी भी साथ थी, तो उसको इधर का पता नहीं था कि इधर पुलिस है, दूसरी साइड में पुलिस थी रेलवे लाइन की तरफ, तो वो तो इधर से निकल रहे थे, तो उनको इतना पता भी नहीं। कई उन्होंने कहा कि इधर आप मत जाइए, और वहाँ चल रही, वहाँ गोली चल रही थी सब, सिर में दो गोली लग गई।
अच्छा, जब वो गए वो अकेले थे, उनके साथ कोई नहीं था?
नहीं, अकेले, बिल्कुल अकेले, कोई नहीं।
अच्छा, एक चीज़ एक चीज़ और मैं पूछना चाह रहा था कि जैसे आपने बताया, ये आपको किसने बताया कि भाई पुलिस ने उनके सर पे गोली मारी, और उसके बाद जब आपको पता लगा कि पुलिस ने किया है, उसके बाद आपने न्याय की गुहार किन किन लोगों से लगाई और उन लोगों ने आपके साथ कैसा व्यवहार किया, इस बारे में आप बता सकते हैं?
मैंने मैं मेरे गांव में था, उसके बाद मेरे गांव के लड़के वहाँ आए हुए थे, उन लोगों ने फ़ोन किया कि आपके बच्चे के सिर में गोली लग गई है और मर चुके हैं। मैं गांव से गांव का लड़का पकड़ा, उसको लेके मैं खैरथल पहुंचा। जैसे मैं खैरथल हॉस्पिटल में पहुंचा तो उसको एक बच्चे के साथ में और गोली लगी थी, उनको रेफर कर दिया गया था अलवर, और रेफर वाली गाड़ी जो एम्बुलेंस होती वो लेके उनको जा रही थी। मैंने उसको रुकवाया, मैं और मेरी पत्नी ने देखा कि हालात ख़राब हैं, हम अलवर ले गए। अलवर जाके हॉस्पिटल में उनको मृत घोषित कर दिया।
हम लोगों ने कहा कि हम लाश नहीं लेंगे, हमारी मांगी पूरी करो। उन लोगों ने कोई हमारी नहीं सुनी, ना कोई क्षेत्र का जो ग्रामीण विधायक है या शहर विधायक है, सब बीजेपी के विधायक है, कोई नहीं आया। और तो वो उन लोगों ने हमने लाश, मैंने कहा मैं लाश जब लूँगा हमारी शर्तें मंजूर होंगी तब। फिर सुबह तीन तारीख को उन लोगों ने ज़बरदस्ती राजीनामा के लिए थोप दिया। एस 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 पी साहब ने और कलेक्टर साहब ने ये कह दिया कि
अच्छा सर, ये माइक थोड़ा सा अपने सामने कर लीजिए, ये भी। हाँ हाँ, एक बार ये बात दोबारा बता दीजिए कि आपके ऊपर दबाव किस किसने बनाया, क्योंकि आपकी तो मांग थी कि भाई हमें हमारी मांग पूरी करो, हमें न्याय दो, पर आपके ऊपर दबाव किसने बनाया?
एक बीजेपी का एम एल ए है, ग्रामीण विधायक, एस सी से है, तो सुरक्षित सीट है, उसने कलेक्टर और एस पी पे दबाव बना के ज़बरदस्ती हमको बिठा लिया कि भाई हमको यह कहा गया कि अगर आप लाश नहीं लोगे तो आपको मानवाधिकार आयोग का नोटिस एक घंटे में दे दिया जाएगा, फिर भी आप लाश नहीं लोगे उसके बाद हम ला, दा, लाश का दाह संस्कार कर देंगे। इसलिए मेरा परिवार घबरा गया, हम टेंशन में थे, बच्चा सत्ताईस साल का था। हमने कहा अगर ऐसा प्रशासन कर देता तो हमारे साथ अन्याय होगा। हम उस लाश को लेके आ गए। हमारी डिमांड ने कोई लिखित में हमसे समझौता नहीं किया उन लोगों ने।
क्या मांगते हैं आपके? के
मेरी मांग थी कि मेरी बेटी जो विधवा हो गई है उसको नौकरी, सरकार का जो नियम अनुसार है वो पैकेज मिलना चाहिए। जो मेरे आंदोलनकारी बच्चे जो इसकी वजह से बंद हुए, बाद में वो बच्चा गुजर गया, उसके बाद उनको बंद ज़बरदस्ती घरों से बहन बेटियों को उठा के लाए और उनको मारा कूटा, उनकी हालत आप आके देखें, आज भी उन लोगों से चला नहीं जा रहा है। बहन बेटियों को घरों में से खींच लिया गया। इतनी दमनकारी, अगर आप लोग कभी खैरथल आएँ तो हालत देखें। और ज़बरदस्ती उनको लिया है। फिर मैंने कहा एक तो मेरे जो समाज के दलित भाई बंद हुए इनको छोड़ा जाए, बेटी को नौकरी दी जाए, मेरे को सरकारी पैकेज दिया जाए। इन लोगों ने अभी तक, अब हमने हाई कोर्ट से जमानत बच्चों की करवाई है, सेशन पे सब रिजेक्ट होगी, नीचे तक हाई कोर्ट से जमानतें कुछ की होगी और कुछ की हमने लगा रखी है, दो चार दिन में हो जाएगी। जबकि इस सर, बीजेपी सरकार का कोई सहयोग नहीं रहा।
सर एक आखिरी सवाल और ले लेते हैं। सवाल ये था कि जो आपको जैसे पोस्टमार्टम की रिपोर्ट कब पता लगी और उसके बाद पोस्टमार्टम की रिपोर्ट लेके जब आपने न्याय के लिए आप कोर्ट में गए तो किन किन लोगों के खिलाफ क्या कहते केस डाला गया, किन को किन किन लोगों को आरोपी बनाया गया और उनमें से किसको जेल में डाला गया, Police ने पकड़ा भी कि नहीं पकड़ा उनको, इस बारे में बताएं।
Police ने अरेस्ट करा?
अभी अभी जो हमने हम थाने में गए, थाने में गए तो हमारी रिपोर्ट लेने गए भाई डेढ़ तुम्हारा तुम्हारी रिपोर्ट कैसे लेंगे, तुम देश में हालात ख़राब कर दिए, हम तुम्हारी रिपोर्ट थाने में नहीं लेंगे। हमने इस्तिगासे लगाए सत्तर सत्तर इस्तिगासों में से हमारी एक भी रिपोर्ट दर्ज नहीं हुई है। वो मजिस्ट्रेट ने जांच के लिए भेज रखे हैं और सरकार उनकी कलेक्टर उनके बैठे हुए, एस पी से बैठे हैं, वो तो बंद बस्तों में उन्होंने पटक रखे, आज तक कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। मेरी भी विशेष तौर से मैंने गुरा कही, अब रिपीटेशन दायर किया है कि मेरी रिपोर्ट थानेदार और जिसने गोली, थानेदार खुद ने गोली मारी है उसके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज की जाए। पर अब मैंने रिपीटेशन याचिका दायर करने के बाद अभी मेरे को कोई न्याय नहीं मिला, ना हमारी रिपोर्टें दर्ज हुई है। जबकि ये दबाव डाला जा रहा है कि हम सरकार तुम्हारे केस तब वापस लेंगे जो आप लोगों ने केस लिए वापस लो। हमने बिल्कुल मना कर दिया, चाहे हमको फांसी की सज़ा मिल जाए, पर हम मैं मेरा केस वापस और जो मेरे भाइयों ने किए नहीं लेंगे।